ओम नमः शिवाय। मैं हूं astrologer KM Sinha और मैं अपने इस YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। जिस तरीके से कोरोना के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं, निश्चित रूप से चिंता का विषय है। और इस हफ्ते सूर्य का, मंगल का राशि परिवर्तन भी होना है और हमारे हिंदी संवत का भी प्रारंभ होगा, नववर्ष का प्रारंभ होगा। और आप लोगों को पता है कि इस साल मंगल डबल रोल में आपको नजर आने वाले हैं। इनको राजा की भी पदवी मिली है और साथ में मंत्री की भी पदवी मिली है। इसके साथ साथ एक बहुत महत्वपूर्ण चीज है कि शनि को कोई डिपार्टमेंट ही नहीं मिला है। तो इस साल मंगल क्या मंगल कर पाएंगे? कोविड का जिस तरीके से प्रकोप बढ़ा है, आप ये मान के चलिए कि सूर्य भी अपने उच्च राशि में और मंगल अपने शत्रु राशि में रहेगा। तो इसलिए अभी 3 जून तक का जो टाइम मैंने पहले भी बताया था वो कोविड से राहत आपको नहीं देगा। अब हम पॉइंट पर आते हैं जिसका हमने थंबनेल लगाया हुआ है share market को लेकर। देखिए, रेड अलर्ट की लगभग सारी भविष्यवाणियां सत्य हो चुकी हैं, आप मैच कर सकते हैं। रेड अलर्ट में एक एक बात जो जो बताई गई थी, 10 फरवरी से लेकर 26 मई तक का रेड अलर्ट बोला था और एक एक बात उसमें आप मैच कर सकते हैं पुराने वीडियो में। अभी आगे क्या होने वाला है, share market में ज़बरदस्त गिरावट आज के दिन में देखने को मिली है और मेरा अपडेट ये है कि ये गिरावट अभी भी कंटिन्यू रहेगा। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, मैं अभी भी मानता हूं share market में गिरावट जारी रहेगा। और ऐसा नहीं होता है मार्केट लगातार गिरता रहे, फ्लक्चुएशंस होते हैं, कुछ अप डाउन्स रहेंगे, लेकिन जाना इसको नीचे की तरफ है। और डिस्क्लेमर ज़रूर दे देता हूं कि जो लोग शेयर सट्टा में इन्वेस्टमेंट करते हैं उनका अपना रिस्क होगा। मैंने केवल prediction किया है और prediction सत्य असत्य दोनों हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पर अभी तक टचवुड है, जो भी prediction दिया गया है वो सत्य ही साबित रहा है share market को लेकर। तो share market में जो बताया भी गया था आपको, 26 मई से पहले पहले एक बड़ी गिरावट आएगी और बीच में भी अभी 2-3 दिन या एक हफ्ते पहले का जो वीडियो था उसमें ही बताया था कि share market में अब गिरावट जारी आएगी, उसमें मैंने कंफर्म कर दिया था। इससे पहले जितने भी वीडियो थे उसमें मैंने बोला था कि अभी आप इसको सेल मत कीजिएगा, अभी वेट कीजिएगा और अब सेल करने का टाइम आया है और ये मार्केट नीचे गिरेगा, लेकिन कंडीशनल अप्लाई आप रखिए, कंडीशन में चलेंगे तो आपको भी ज़्यादा नुकसान नहीं होगा। 14,000 का अगर निर्णायक लेवल nifty तोड़ देता है तो आपको तुरंत 13,500 के लेवल दिखाई देंगे और 13,500 तोड़ने पे 13,000 का लेवल भी आपको दिखाई देगा। मुझे जो नीचे की ओर मैक्सिमम रिस्क दिखाई दे रही है वो 11,000 तक का भी लेवल है और वो मैं ऑलरेडी पहले भी बता चुका हूँ उस prediction पे, अभी भी फिक्स्ड हूँ कि ये घटना होगा, लेकिन एग्रेसिव सेल से बचना चाहिए, बेटर होगा। मेरा तो सजेशन है कि इस समय share market में ट्रेडिंग को कुछ दिनों के लिए अवॉइड कीजिए, मार्केट को नीचे आने दीजिए, स्टेबलाइज हो जाने दीजिए और स्टेबलाइज जब ये हो जाए उसके बाद आप इसको बाई कीजिए। मार्केट में सेल की जो फिनोमिना होती है वो ज़्यादा नहीं चलती है, बाई की फिनोमिना ज़्यादा चलती है, इसीलिए मार्केट को अभी सेल अभी चल रहा है, ट्रेंड तो सेल का हो गया, अगर आप रिस्क ले सकते हैं तो आप इसको सेल कीजिए, लेकिन डिस्क्लेमर मेरा वही है, आपका नुकसान या फ़ायदा आपका अपना होगा, उसमें मैं रिस्पॉन्सिबल नहीं होऊंगा। तो अभी एक छोटा सा अपडेट यहाँ पर था कि मार्केट अभी और नीचे गिरेगा और कोविड का जो प्रकोप है ये बढ़ेगा ही, ये कम नहीं होगा। लोग ये सोच रहे हैं कि गर्मी के दिनों में ये कोविड कम हो जाएगा, गर्मी से कोविड कम हो जाता है, जबकि हमारे देश में लास्ट ईयर का भी देखा जाए तो गर्मी में ही ये बढ़ना शुरू हुआ था और इस साल भी गर्मी के मौसम में ये बढ़ेगा ही बढ़ेगा। कई राज्यों में लॉकडाउन की बात की गई है तो वो लगेगा, लेकिन भारत में संपूर्ण लॉकडाउन से अभी भी मैं इनकार कर रहा हूं और आगे कैलकुलेट करके आप सभी को अपडेट करूंगा। तो एक छोटा सा अपडेट था share market को लेकर। और गोल्ड और सिल्वर के प्राइस में अकस्मात वृद्धि हो जाना कोई आश्चर्य वाली बात नहीं होगी। गोल्ड एक बार पुनः 50,000 के आसपास तक आ सकता है और सिल्वर भी 70,000 को ये पुनः टच कर सकता है। तो मेरा जो व्यू है कमोडिटी मार्केट में प्राइस ऊपर जाएगा और जो हमारा share market है उसमें प्राइस अभी भी नीचे की ओर जाएगा, लेकिन डिस्क्लेमर को ध्यान में रखते हुए ही इस पर काम कीजिए, क्योंकि आप कहीं से पैसे लोन लेकर या किसी से उधार लेकर अगर आपने पैसे लगा दिए और आपका नुकसान हो गया तो आपके लिए बहुत दिक्कत हो जाएगी। केवल इसको वॉच करने के लिए ही मैं prediction देता हूँ। अभी के लिए इतना ही। मैं हूँ astrologer KM Sinha, ओम नमः शिवाय। आप जाते जाते कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रियाएं ज़रूर लिखिएगा।